प्रकृति एवं प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति की मान्यता है जिन्हें हम अपने निरोगी काया के लिए कभी भी उपेक्षित नहीं कर सकते। जानिए वो सौ बातें जिनसे हमें पता चलता है कि किस चीज़ की कमी के कारण कौन सा रोग होता है। अष्टांग हृदयम। दो, लकवा सोडियम की कमी के कारण होता है। तीन, हाई बीपी में स्नान व सोने से पूर्व एक गिलास जल का सेवन करें तथा स्नान करते समय थोड़ा सा सेंधा नमक पानी में डालकर स्नान करें। चार, लो बीपी सेंधा नमक डालकर पानी पिएं। पाँच, कुबड़ निकलना फास्फोरस की कमी। छह, कफ फास्फोरस की कमी से कफ बिगड़ता है। फास्फोरस की पूर्ति हेतु आर्सेनिक की उपस्थिति जरूरी है। गुड़ व शहद खाएं। सात, दमा, अस्थमा सल्फर की कमी। आठ, सिजेरियन ऑपरेशन आयरन कैल्शियम की कमी। नौ, सभी क्षारीय वस्तुएं दिन डूबने के बाद खाएं। दस, अम्लीय वस्तुएं व फल दिन डूबने से पहले खाएं। ग्यारह, जम्भाई शरीर में ऑक्सीजन की कमी। बारह, जुकौम जो प्रातः काल जूस पीते हैं वो उसमें काला नमक व अदरक डालकर पिएं। तेरह, तांबे का पानी प्रातः खड़े होकर नंगे पांव पानी ना पिएं। चौदह, किडनी भूलकर भी खड़े होकर गिलास का पानी ना पिए। पंद्रह, गिलास एक रेखीय होता है तथा इसका सरफेसिटेंस अधिक होता है। गिलास अंग्रेजों पुर्तगाल की सभ्यता से आई है, अतः लोटे का पानी पिए, लोटे का कम सरफेसिटेंस होता है। सोलह, अस्थमा, मधुमेह, कैंसर से गहरे रंग की वनस्पतियां बचाती हैं। सत्रह, वास्तु के अनुसार जिस घर में जितना खुला स्थान होगा उस घर के लोगों का दिमाग व हृदय भी उतना ही खुला होगा। अठारह, परंपराएं वही विकसित होगी जहां जलवायु के अनुसार व्यवस्थाएं विकसित होगी। उन्नीस, पथरी, अर्जुन की छाल से पथरी की समस्याएं न के बराबर है। बीस, रो का पानी कभी ना पिए, ये गुणवत्ता को स्थिर नहीं रखता। कुएं का पानी पिए, बारिश का पानी सबसे अच्छा। पानी की सफाई के लिए सहजन की फली सबसे बेहतर है। इक्कीस, सोकर उठते समय हमेशा दाईं करवट से उठें या जिधर का स्वर चल रहा हो उधर करवट लेकर उठें। बाईस, पेट के बल सोने से हर्निया, प्रोस्टेट, एपेंडिक्स की समस्या आती है। तेईस, भोजन के लिए पूर्व दिशा, पढ़ाई के लिए उत्तर दिशा बेहतर है। चौबीस, एचडीएल बढ़ने से मोटापा कम होगा, एलडीएल व वीएलडीएल कम होगा। पच्चीस, गैस की समस्या होने पर भोजन में अजवाइन मिलाना शुरू कर दें। छब्बीस, चीनी के अंदर सल्फर होता जो कि पटाखों में प्रयोग होता है, ये शरीर में जाने के बाद बाहर नहीं निकलता है। चीनी खाने से सदैव पित्त बढ़ता है। सत्ताईस, शुक्रोज हजम नहीं होता है, फ्रैक्टोज हजम होता है और भगवान की हर मीठी चीज में फ्रैक्टोज है। अट्ठाईस, वात के असर में नींद कम आती है। उनतीस, कफ के प्रभाव में व्यक्ति प्रेम अधिक करता है। तीस, कफ के असर में पाई कम होती है। इकतीस, पित्त के असर में पाई अधिक होती है। बत्तीस, योग प्राणायाम कफ प्रवृत्ति वालों को नहीं करना चाहिए, वात प्रवृत्ति वालों को थोड़ा, पित्त प्रवृत्ति वालों को ज्यादा करना चाहिए। तैंतीस, आंखों के रोग, कैटरैक्ट्स, मोतियाबिंद, ग्लूकोमा, आंखों का लाल होना आदि ज्यादातर रोग कफ के कारण होता है।
चौंतीस, शाम को वातनाशक चीजें खानी चाहिए। पैंतीस, पित्त प्रवृत्ति वालों को प्रातः चार बजे जाग जाना चाहिए। छत्तीस, सोते समय रक्त दबाव सामान्य या सामान्य से कम होता है। सैंतीस, व्यायाम। वात रोगियों के लिए मालिश के बाद व्यायाम, पित्त वालों को व्यायाम के बाद मालिश करनी चाहिए। कफ के लोगों को स्नान के बाद मालिश करनी चाहिए। अड़तीस, भारत की जलवायु वात प्रकृति की है, दौड़ की बजाय सूर्य नमस्कार करना चाहिए। उनतालीस, जो माताएं घरेलू कार्य करती हैं उनके लिए व्यायाम जरूरी नहीं। चालीस, निद्रा से पित्त शांत होता है, मालिश से वायु शांति होती है, उल्टी से कफ शांत होता है तथा उपवास लंघन से बुखार शांत होता है। इकतालीस, भारी वस्तुएं शरीर का रक्तदाब बढ़ाती है क्योंकि उनका गुरुत्व अधिक होता है। बयालीस, दुनिया के महान वैज्ञानिक का स्कूली शिक्षा का सफर अच्छा नहीं रहा, चाहे वह आठवीं फेल न्यूटन हो या नौवीं फेल आइंस्टीन हो। तैंतालीस, मांस खाने वालों के शरीर से अमल स्राव करने वाली ग्रंथियां प्रभावित होती हैं। चौवालीस, तेल हमेशा गाढ़ा खाना चाहिए, सिर्फ लकई वाली घानी का। दूध हमेशा पतला पीना चाहिए, देसी गाय का। पैंतालीस, छिलके वाली दाल सब्जियों से कोलेस्ट्रॉल हमेशा घटता है। छियालीस, कोलेस्ट्रॉल की बढ़ी हुई स्थिति में इंसुलिन खून में नहीं जा पाता है। ब्लड शुगर का संबंध ग्लूकोज के साथ नहीं अपितु कोलेस्ट्रॉल के साथ है। सैंतालीस, मिर्गी दौरे में अमोनिया या चूने की गंध सूंघानी चाहिए। अड़तालीस, सिरदर्द में एक चुटकी नौसादर व अदरक का रस रोगी को सुंघाएं। उनचास, भोजन के पहले मीठा खाने से बाद में खट्टा खाने से शुगर नहीं होता है। पचास, भोजन के आधे घंटे पहले सलाद खाएं, उसके बाद भोजन करें। इक्यावन, अवसाद में आयरन, कैल्शियम, फास्फोरस की कमी हो जाती है। फास्फोरस गुड़ और अमरूद में अधिक है। बावन, पीले केले में आयरन कम और कैल्शियम अधिक होता है। हरे केले में कैल्शियम थोड़ा कम लेकिन फास्फोरस ज़्यादा होता है तथा लाल केले में कैल्शियम कम आयरन ज़्यादा होता है। हर हरी चीज़ में भरपूर फास्फोरस होती है, वही हरी चीज़ पकने के बाद पीली हो जाती है जिसमें कैल्शियम अधिक होता है। तिरपन, छोटे केले में बड़े केले से ज़्यादा कैल्शियम होता है। चौवन, रसौली की गलाने वाली सारी दवाएं चूने से बनती हैं। पचपन, हेपेटाइटिस ए से ए तक के लिए चूना बेहतर है। छप्पन, एंटीटेटनस के लिए हाइपीरियम 200 की दो दो बूंद दस माइनस दस मिनट पर तीन बार दे। सत्तावन, ऐसी चोट जिसमें खून जम गया हो उसके लिए नेट्रमसल्फ दो दो बूंद दस माइनस दस मिनट पर तीन बार दें। बच्चों को एक बूंद पानी में डालकर दें। अट्ठावन, मोटे लोगों में कैल्शियम की कमी होती है अतः त्रिफला दें। त्रिकूट सौंठ जोड़ काली मिर्च जोड़ मघा पीपली भी दे सकते हैं। उनसठ, अस्थमा में नारियल दें। नारियल फल होते हुए भी क्षारीय है। दालचीनी जोड़ गुड़ जोड़ नारियल दें। साठ, चूना बालों को मजबूत करता है तथा आंखों की रोशनी बढ़ाता है। इकसठ, दूध का सरफेस टेंसेज कम होने से त्वचा का कचरा बाहर निकाल देता है। बासठ, गाय की घी सबसे अधिक पित्तवर्धक व कफ व वायुनाशक है। तिरसठ, जिस भोजन में सूर्य का प्रकाश व हवा का स्पर्श न हो उसे नहीं खाना चाहिए।
जैसे प्रेशर कुकर। चौंसठ, गौमूत्र अर्क आंखों में न डालें। पैंसठ, देसी गाय के दूध में घी मिलाकर देने से कफ की संभावना कम होती है, लेकिन चीनी मिलाकर देने से कफ बढ़ता है। छियासठ, मासिक के दौरान वायु बढ़ जाता है। तीन माइनस चार दिन स्त्रियों को उल्टा सोना चाहिए, इससे गर्भाशय फैलने का खतरा नहीं रहता है। दर्द की स्थिति में गर्म पानी में देशी घी दो चम्मच डालकर पिएं। सड़सठ, रात में आलू खाने से वजन बढ़ता है। अड़सठ, भोजन के बाद वज्रासन में बैठने से वात नियंत्रित होता है। उनहत्तर, भोजन के बाद कंघी करें। कंघी करते समय आपके बालों में कंघी के दांत चुभने चाहिए। बाल जल्द सफेद नहीं होगा। सत्तर, अजवाइन अपान वायु को बढ़ा देता है, जिससे पेट की समस्याएं कम होती है। इकहत्तर, अगर पेट में मल बंध गया है तो अदरक का रस या सौंठ का प्रयोग करें। बहत्तर, कब्ज होने की अवस्था में सुबह पानी पीकर कुछ देर एडियों के बल चलना चाहिए। तिहत्तर, रास्ता चलने, श्रम कार्य के बाद थकने पर या धातु गर्म होने पर दाईं करवट लेटना चाहिए। चौहत्तर, जो दिन में दाईं करवट लेता है तथा रात्रि में बाईं करवट लेता है उसे थकान व शारीरिक पीड़ा कम होती है। पचहत्तर, बिना कैल्शियम की उपस्थिति के कोई भी विटामिन व पोषक तत्व पूर्ण कार्य नहीं करते हैं। छिहत्तर, स्वस्थ व्यक्ति सिर्फ पाँच मिनट शौच में लगाता है। सतहत्तर, भोजन करते समय डकार आपके भोजन को पूर्ण और हाजमे को संतुष्टि का संकेत है। अठहत्तर, सुबह के नाश्ते में फल, दोपहर को दही व रात्रि को दूध का सेवन करना चाहिए। उन्यासी, रात्रि को कभी भी अधिक प्रोटीन वाली वस्तुएं नहीं खानी चाहिए, जैसे दाल, पनीर, राजमा, लोबिया आदि। अस्सी, शौच और भोजन के समय मुंह बंद रखें, भोजन के समय टीवी न देखें। इक्यासी, मासिक चक्र के दौरान स्त्री को ठंडे पानी से स्नान व आग से दूर रहना चाहिए। बयासी, जो बीमारी जितनी देर से आती है वह उतनी देर से जाती भी है। तिरासी, जो बीमारी अंदर से आती है उसका समाधान भी अंदर से ही होना चाहिए। चौरासी, एलोपैथी ने एक ही चीज दी है, दर्द से राहत। आज एलोपैथी की दवाओं के कारण ही लोगों की किडनी, लीवर, आंतें, हृदय खराब हो रहे हैं। एलोपैथी एक बीमारी खत्म करती है तो दस बीमारी देकर भी जाती है। पिचासी, खाने की वस्तु में कभी भी ऊपर से नमक नहीं डालना चाहिए, ब्लड प्रेशर बढ़ता है। छियासी, रंगों द्वारा चिकित्सा करने के लिए इंद्रधनुष को समझ लें, पहले जामुनी, फिर नीला, अंत में लाल रंग। सतासी, छोटे बच्चों को सबसे अधिक सोना चाहिए क्योंकि उनमें वह कफ प्रवृत्ति होती है। स्त्री को भी पुरुष से अधिक विश्राम करना चाहिए। अठासी, जो सूर्य निकलने के बाद उठते हैं उन्हें पेट की भयंकर बीमारियां होती है क्योंकि बड़ी आंत मल के चूसने लगता है। नवासी, बिना शरीर की गंदगी निकाले स्वास्थ्य शरीर की कल्पना निरर्थक है। मल मूत्र से पाँच प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने से बाईस प्रतिशत तथा पसीना निकलने लगभग सत्तर प्रतिशत शरीर से विजातीय तत्व निकलते हैं।
नब्बे, चिंता, क्रोध, ईर्ष्या करने से गलत हार्मोन्स का निर्माण होता है जिससे कब्ज, बवासीर, अजीर्ण, अपच, रक्तचाप, थायराइड की समस्या उत्पन्न होती है। इक्यानवे, गर्मियों में बेल, गुलकंद, तरबूजा, खरबूजा व सर्दियों में सफ़ेद मूसली, सौंठ का प्रयोग करें। बानवे, प्रसव के बाद मां का पीला दूध बच्चे की प्रतिरोधक क्षमता को दस गुना बढ़ा देता है। बच्चों को टीके लगाने की आवश्यकता नहीं होती है। तिरानवे, रात को सोते समय सर्दियों में देशी मधु लगाकर सोए त्वचा में निखार आएगा। चौरानवे, दुनिया में कोई चीज व्यर्थ नहीं, हमें उपयोग करना आना चाहिए। पचानवे, जो अपने दुखों को दूर करके दूसरों के भी दुखों को दूर करता है, वही मोक्ष का अधिकारी है। छियानवे, सोने से आधे घंटे पूर्व जल का सेवन करने से वायु नियंत्रित होती है, लकवा, हार्ट अटैक का खतरा कम होता है। सत्तानवे, स्नान से पूर्व और भोजन के बाद पेशाब जाने से रक्तचाप नियंत्रित होता है। अट्ठानवे, तेज धूप में चलने के बाद, शारीरिक श्रम करने के बाद, शौच से आने के तुरंत बाद जल का सेवन निषिद्ध है। निन्यानवे, त्रिफला अमृत है जिससे वात, पित्त, कफ तीनों शांत होते हैं। इसके अतिरिक्त भोजन के बाद पान व चूना, देशी गाय का घी, गौमूत्र भी त्रिदोष नाशक है। सौ, इस विश्व की सबसे महंगी दवा लार है, जो प्रकृति ने तुम्हें अनमोल दी है, इसे न थूके।